नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हम आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे साइकोलॉजी के कुछ क्वेश्चंस की। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। जितने भी हमारे कैंडिडेट्स जो हैं वो नवंबर टेट दे रहे हैं हिमाचल प्रदेश का, उसके लिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, what is the normal range of IQ. IQ की जो नॉर्मल रेंज है वो कितनी हो, हो सकती है? वो हो सकती है 90 से 110 के बीच में। अगला प्रश्न है, if, if a 16 years old child gets 75 marks in IQ test, his mental age is. अगर कोई 16 साल का बच्चा जो है वो 75 नंबर लेता है किसमें, आईक्यू टेस्ट में, तो उसकी मेंटल एज क्या होगी? तो उसकी मेंटल एज होगी 12। बात करते हैं नेक्स्ट की, NCERT was established in. NCERT जो है हमारा national council of education research and train, training की जो स्थापना है वो कब हुई थी? तो वो हुई थी 1961 में, 1961 में। आपको ये बात ध्यान रखनी है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, which organisation of UNA is related with the education. तो जो एजुकेशन के साथ संबंधित रखती है यूएनओ की ऑर्गेनाइजेशन वो कौन सी है? वो है यूनेस्को, वो है यूनेस्को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, principal carrier of heredity is. जो हेरिडिटी के कैरियर है वो कौन होते हैं? तो वो होते हैं जीन्स, क्योंकि जीन्स के थ्रू ही इंफॉर्मेशन जो है वो फ-, one generation to another generation transfer होती है, इसलिए इनको कैरियर कहते हैं हेरिडिटी के। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, how many pairs of chromosome are present in human fertilised egg. तो जो ह्यूमन का फर्टिलाइज्ड एग होता है उसमें कितने क्रोमोसोम होते हैं? उसमें होते हैं 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम। कितने? 23 pairs of chromosome. 22 plus X Y या 22 plus Y, sorry X X, 22 plus X Y और 22 प्लस एक्स एक्स। तो ये जो है वो ह्यूमन फर्टिलाइज्ड एग में पेयर्स होते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट की, अकॉर्डिंग टू पियाजे ईगोसेंट्रिक is. तो ईगोसेंट्रिक क्या होते हैं? ईगोसेंट्रिक वह चाइल्ड होते हैं, child is the centre of world and everything revolves around him. यानी कि जो चाइल्ड जो है वो सेंटर है किसका? वर्ल्ड का, और कोई भी चीज़ है वो उसके इर्द गिर्द ही घूमती है, इसको हम कहते हैं ईगोसेंट्रिक। नेक्स्ट की बात करते हैं, to acquire pre primary education the appropriate age limit is. कहते हैं कि प्री प्राइमरी एजुकेशन के लिए सबसे ब-, अच्छी एज कौन सी है? तो वो है 2 से 6 साल के बीच में हमें क्या करना चाहिए, प्री प्राइमरी एजुकेशन को ग्रहण कर लेना चाहिए। बात करते हैं नेक्स्ट की, कोग्निटिव डेवलपमेंट मीन्स, यानी कि जो कोग्निटिव डेवलपमेंट है उसका क्या मतलब है? तो उसका मतलब है डेवलपमेंट ऑफ इंटेलिजेंस, यानी कि बौद्धिक जो विकास है उसका क्या मतलब है? तो बौद्धिक विकास यानी कि हमारे इंटेलिजेंस की डेवलपमेंट ही कॉग्निटिव डेवलपमेंट कहलाती है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Which of the following statements can not be considered as feature of the process of learning? कहता है कि इनमें से कौन सा जो है वह फीचर ऑफ लर्निंग नहीं है। तो इस इन चारों ऑप्शंस में से सही है study of behaviour is learning, तो ये जो है वह फीचर नहीं है लर्निंग प्रोसेस का। बात करते हैं नेक्स्ट की, which section of R T E deals with duties of teacher. तो टीचर की ड्यूटीज़ से कौन सा सेक्शन जो है वो संबंधित है, तो वो है सेक्शन नंबर 24। तो राइट ऑफ एजुकेशन का सेक्शन नंबर 24 डील करता है ड्यूटीज़ ऑफ टीचर्स से। नेक्स्ट है माइंड मैपिंग रेफर्स टू, जो माइंड मैपिंग है वो क्या होती है, वो होती है researching the function of the mind. तो mind mapping means researching the functioning of the mind. Next question है Mohan learns every lesson very quickly but Sohan takes longer time to learn them. It denotes the developmental principle of, तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस की। अगर कोई व्यक्ति है वह आसानी से किसी चीज़ को समझ लेता है, जबकि दूसरा जो स्टूडेंट है या व्यक्ति है वह आसानी से उस चीज़ को नहीं समझ पाता है, तो यह क्या करते हैं, यह इंडिविजुअल डिफरेंस को बताता है कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से किस तरह से अलग है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, question number 14। Which of the following is predominantly a heredity related factor. तो इनमें से कौन सा जो है वो हेरिडिटी रिलेटेड फैक्टर है, तो कलर ऑफ आई, यानी कि कलर ऑफ आई जो है वो एक हेरिडिटी फैक्टर है। कलर ऑफ आई जो है हमें अपने माता पिता से मिल सकता है, इसलिए यह क्या है, हेरिडिटी फैक्टर। हेरिडिटी फैक्टर वो होते हैं जो हमें अपने माता पिता से मिलते हैं, यानी कि एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, adolescence is derived from a Greek word adolescere, the most appropriate meaning is. तो एडोलसेर का जो अप्रोप्रिएट मीनिंग है वो क्या है, तो वो है टू ग्रो टू मैच्योरिटी, यानी कि मैच्योरिटी की तरफ बढ़ना ही एडोलसेंस का मीनिंग है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, question number 16, the first of the six developmental stages of ethical behaviour according to Kohlberg is. तो कोलबर्ग के अकॉर्डिंग जो है वो सिक्स डेवलपमेंट स्टेजेस हैं एथिकल बिहेवियर की, वो है ओबिडेंस एंड पनिशमेंट ओरिएंटेशन। ठीक है, तो इसके बारे में उसने क्या किया था, सिक्स स्टेजेस दी थी। ठीक है, बात करते हैं नेक्स्ट की, the most effective method to teach the parts of a plant.
Most effective method to teach the parts of the plant is to give demonstration of a real plant in the class and make students observe its parts. तो सबसे अच्छा मेथड क्या है किसी प्लांट्स के पार्ट को बताने का? तो उसका डेमोन्स्ट्रेशन करना, उस क्लास में किसी प्लांट का डेमोन्स्ट्रेशन करना और उसके बारे में हमें क्या करना है, उन पार्ट्स के बारे में बताना है। तो ये है सबसे अच्छा मेथड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, three broad categories of intelligence suggested by Thorndike are. तो थॉर्नडाइक द्वारा जो तीन ब्रॉड कैटेगरी इंटेलिजेंस की थी वो क्या थी? वो थी abstract, mechanical and social. Abstract, mechanical and social. तो यह तीनों जो है वो थॉर्नडाइक द्वारा बताई गई कैटेगरी है इंटेलिजेंस की। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, four basic elements of basic model of teaching development of by Robert Glasser in correct sequence are. तो four basic element of basic model of teaching किसके द्वारा दिया गया था? ये दिया गया था रॉबर्ट ग्लासर द्वारा। तो वो क्या क्या थे? Instructional objective, entering behaviour, entering behaviour, instructional procedure और परफॉर्मेंस असेसमेंट, परफॉर्मेंस असेसमेंट। तो ये जो चार थे वह रॉबर्ट ग्लासर द्वारा उसके बेसिक एलिमेंट थे बेसिक मॉडल ऑफ टीचिंग के। बात करते हैं नेक्स्ट की। Ravi can not distinguish between saw and was, nuclear and unclear, he is suffering from. दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपके आने वाले एग्जाम्स में देखा जा सकता है कि जब भी, जब भी किसी स्टूडेंट्स को, स्टूडेंट क्या, बच्चे को, किसी भी स्टूडेंट या बच्चे को किसी वर्ड को पढ़ने में दिक्कत आती है और वह उस वर्ड को आगे पीछे स्पेलिंग को पढ़ के पढ़ता है तो उसको क्या होता है? डिसलेक्सिया। क्या होता है? डिसलेक्सिया। तो आपको ये बात में ध्यान में रखनी है। पिछली वीडियो में भी हमने इस बात का जिक्र किया था और वहाँ पे भी यह क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट बात करते हैं two types of assessments referred under continuous and comprehensive evaluation, जिसको हम सी सी ई कहते हैं, कंटिन्यूअस एंड कंप्रहेंसिव इवैल्यूएशन। तो टू टाइप्स कौन कौन सी है? एक है स्कॉलिस्टिक टाइप और एक है को स्कॉलिस्टिक टाइप। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, according to Piaget's stages of cognitive development the sensory motor stage is associated with. तो पियाजे के अकॉर्डिंग जितनी भी स्टेजेस है कोग्निटिव डेवलपमेंट की, उनमें से जो सेंसरी मोटर स्टेज है वो किससे एसोसिएटेड होती है या किससे रिलेटेड होती है? तो वो होती है Imitation memory and mental representation ठीक है? मेमोरी को किस तरह से वह किसी चीज़ को किस तरह से वह ध्यान में रखता है और उसकी उसको किसी के सामने रखता है। तो इसको हम कहते हैं सेंसरी मोटर स्टेज। आगे बात करते हैं according to Vygotsky which is the most important factor in the development of child यानी कि विगोस्टी जो थे, ठीक है, उनके द्वारा कौन सा जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है जो कि डेवलपमेंट ऑफ़ चाइल्ड के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है तो वो होता है सोसाइटी। तो विगोस्टी के द्वारा उन्होंने कहा कि सोसाइटी जो है वो एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है जो कि एक चाइल्ड की डेवलपमेंट के लिए इम्पोर्टेंट है। बात करते हैं smallest unit of meaning in a language is, यानी कि लैंग्वेज में जो स्मॉलेस्ट यूनिट है वो क्या है, वो है फिनो, ठीक है, क्या है, फिनो फिनो। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, but are main characteristics of mental retardation, इनकी मेंटल रिटार्डेशन की करेक्टरिस्टिक्स जो है वो क्या क्या होती है। ये बात करते हैं lower than average intelligence quotient, यानी कि जो भी जितने भी स्टूडेंट होते हैं जिनका आईक्यू जो है वो लोअर देन एवरेज होता है, एवरेज के नीचे होता है, वह मेंटल रिटार्डेशन वाला बच्चा होता है। नेक्स्ट है difficulty with practical daily life skills, यानी कि कोई बच्चा है वह अपनी रोज़मर्रा में होने वाली चीज़ों को ढंग से नहीं कर पाता है, तो वह भी एक साइन है, वह भी एक करेक्टरिस्टिक है किसकी, मेंटल रिटार्डेशन की। नेक्स्ट है लर्निंग डिफ़िकल्टीज और डिसेबिलिटीज़, यानी कि किसी किसी बच्चे को लर्न करने में बहुत दिक्कत आ रही है या उसकी लर्निंग जो है वो काफ़ी स्लो है, तो वह भी मेंटल रिटार्डेशन की करेक्टरिस्टिक है। आगे है डेवलपमेंटल डिलेज, विकास में देरी, वह भी मेंटल रिटार्डेशन की करेक्टरिस्टिक है। Memory problems and lower attention spans, memory problems उसे याद नहीं रहता है और किसी चीज़ में वो अपना ध्यान पूरी तरह से नहीं दे पाता है। और नेक्स्ट है पुअर इंटरपर्सनल रिलेशन, और एक दूसरे से बहुत ही ख़राब जो रिलेशन जो है वो भी एक करेक्टरिस्टिक है किसकी, मेंटल रिटार्डेशन की। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, question number twenty six, the feeling of shame and pride developed in this stage. तो जो फीलिंग है सेम और प्राइड की, ठीक है, शर्माना और गर्व की जो डबल स्टेज है, फीलिंग है, वह कौन सी स्टेज में होती है, तो वो होती है चाइल्डहुड में। यानी कि चाइल्डहुड में ही बच्चा जो है वो उसे पता लग जाता है कि क्या चीज़ जो है वो अच्छी है और क्या चीज़ जो है वो बुरी है। अगर कोई चीज़ अच्छी नहीं है तो वो उसे करने में झिझकता है या शर्माता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है vocabulary of an infant at the end of the second year becomes.
तो जो इन्फेंट होता है, जो बच्चा होता है दो साल का, ठीक है, तो उसकी वोकेबलरी जो है वो उसमें कितने वर्ड हो सकते हैं, तो वो है 150 वर्ड्स। जो एवरेज जो वर्ड्स होते हैं एक दो साल के बच्चे के, तो उसके पास कितने वर्ड्स की वोकेबलरी होती है, वो होती है डेढ़ सौ वर्ड्स की, यानी कि 150 वर्ड्स की। नेक्स्ट है dash is not considered a sign of seeing gifted. तो ये है फाइटिंग विद अदर्स। जो फाइटिंग विद अदर्स है वो एक साइन नहीं है किसका, सीइंग गिफ्टेड का। नेक्स्ट है children actively construct their understanding of the world is a statement attributed to. तो ये जो स्टेटमेंट है वो किसके द्वारा दी गई, children actively construct their understanding of the world. ये किसके द्वारा दी गई, ये दी गई पियाजे द्वारा, ठीक है, जीन पियाजे द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का last question, which section of RTE deals with prohibition of physical punishment and harassment to child. तो कहते हैं कि राइट टू एजुकेशन का कौन सा सेक्शन जो है वो है prohibition of physical punishment and harassment to child. Child को जो फिजिकल पनिशमेंट है, ठीक है, और हरासमेंट है, उसको रोकने से डील करता है, तो वो है सेक्शन 17, ठीक है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। सेक्शन 17 जो है वो है prohibition of physical punishment and harassment to child के अंडर सेक्शन आता है। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के साइकोलॉजी के क्वेश्चंस। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को पता लगा होगा। इसी तरह बने रहे हमारे साथ, हम आगे भी ऐसे ही क्वेश्चंस आपके लिए लेके आते रहेंगे जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल और जुड़े रहें हमारे साथ। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।